निकल अच्छी बैठक हुई है, मैं आधन्या हमारे जो पार्टी के राश्चनीता है विनु गुपाल जी उनसे मिला हूँ और बहुत से मुद्दों के उपर चर्चा हुई है हिमाचल के संदर्व में और निश्चत तोर से जो ये पूरा मसला था इस विशे में भी मैंने उन पार्टी के करमट सिपाई है और उसको फॉलो करना हमारा परमदायत्व है, जिमवारी है मगर उसके साथ साथ मैंने उनको ये भी जरूर कहा है कि हिमाचल प्रदेश में जो पिछले काफी समय से जो ये पूरा एक विवाद चला हुआ था उसको ठीक करने के लिए सरकार इसमें मल्टी पार्टी बॉडी है वो इस चीज़ को देखेगी और किस तरीके से वेंडिंग होनी है आने वाले समय में क्यूंकि इसमें पहले भी हाई कोट के सुप्रीम कोट के कई इसमें डिरेक्टिव्स है सरकार को कि इसको एक फेज़ मैनर में लागू किया जाए हमार की भावना को ठेस नहीं पुचाना चाहते हिमाचल प्रदेश देव भूमी है और प्रदेश में किसी भी कोने से कोई भी हमाचल में आ सकता है उनका स्वागत है मगर निश्चित तोर से प्रदेश की जो आंतरिक सुरक्षा है प्रदेश की जो लोगों के स्थानियों लोगों के concern उसका ध्यान रखना भी सरकार की जिमेवारी है और इस चीज़ के बारे में मैंने पार्टी हाइकमांड को कहा है कि इसके उपर सरकार मिलकर पार्टी हाई कमान को अफ़कत करवाया है और मिलकर हम हिमाचल प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी की पॉलिसीज को भी इंप्लिमेंट करेंगे और उसके साथ साथ जो हिमाचल के लोगों की पैरवी है हिमाचल के लोगों के हितों की रक्षा है उसको करना भी हमारा दायत्व बनता है ये बात मैंने पार्टी है कमान को आदर निया बेनु को पाल जी को कही है और उन्होंने उस बात को माना है स्विकारा है इतो इसके लिए मैं उनका धन्यवाद करता हूँ